देखिए अब आइए चौथे पॉइंट पर। चौथा पॉइंट है धा, है? बंद हो गया क्या? चौथे पॉइंट पर आइए। चौथा पॉइंट है धातुओं द्वारा जल से हाइड्रोजन गैस का विस्थापन। इसके लिए आपने याद रखना है विद्युत रासायनिक श्रेणी में इस Fe का स्थान, आयरन का स्थान। कौन से पॉइंट के लिए? चौथे पॉइंट के लिए। चौथा पॉइंट है धातुओं द्वारा जल से हाइड्रोजन गैस का विस्थापन। इसके लिए याद रखना है आपको कि विद्युत रासायनिक श्रेणी में आयरन और उससे ऊपर स्थित धातुएँ, अर्थात जिनके मानक ऑक्सीकरण विभव आयरन से अधिक होते हैं या मानक अपचयन विभव आयरन से कम होते हैं, वो जल से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस मुक्त करती हैं या हाइड्रोजन गैस देती हैं। लेकिन जिनका स्थान विद्युत रासायनिक श्रेणी में आयरन से नीचे है, अर्थात जिनका मानक ऑक्सीकरण विभव आयरन से कम है या मानक अपचयन विभव आयरन से अधिक है, वे गैस जल से क्रिया कर, वो धातुएँ जल से क्रिया कर हाइड्रोजन गैस मुक्त नहीं करती। समझ आ गया? इस चौथे पॉइंट के लिए आपने स्थान याद रखना है किसका? आयरन का। साधारण तरीका तो यह है, आयरन और उससे ऊपर स्थित धातुएँ जल से क्रिया कर हाइड्रोजन गैस का विस्थापन करती हैं, ठीक है। और Fe से नीचे स्थित धातुएँ जल से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस मुक्त नहीं करती है। लेकिन साइंटिफिक तरीके से आपको इन दोनों के वजह से भी याद रखना पड़ेगा कि आयरन और उससे ऊपर स्थित धातुएँ, अर्थात जिनका मानक ऑक्सीकरण विभव आयरन से अधिक होता है या मानक अपचयन विभव आयरन से कम होता है, वे जल से क्रिया कर हाइड्रोजन गैस मुक्त करती हैं। लेकिन जिनका स्थान विद्युत रासायनिक श्रेणी में आयरन से नीचे होता है, अर्थात जिनका मानक ऑक्सीकरण विभव आयरन से कम होता है या मानक अपचयन विभव आयरन से अधिक होता है, वो हाइड्रोजन गैस मुक्त नहीं करती जल के साथ क्रिया करके। अब इसमें एक मानने की बात है कि जो ऊपर की फर्स्ट ग्रुप की क्षार धातुएँ जैसे लिथियम है, पोटेशियम है, सोडियम है, और सेकंड ग्रुप की क्षारीय मृदा धातु जिन पे मैं ये डबल निशान लगा रहा हूं, ये तो फर्स्ट ग्रुप की क्षार धातुएँ तो साधारण ताप पर ही जल से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस मुक्त करती हैं। लेकिन सेकंड ग्रुप की क्षारीय मृदा धातु जहाँ मैंने डबल लाइन खींची है, ये गर्म जल से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस मुक्त करती हैं। फर्स्ट ग्रुप की साधारण ताप पर ही आपने सुना होगा सोडियम धातु को साधारणतः यूँ ही डाल देते हैं तो एकदम विस्फोट होता है। क्यों होता है? वो जल से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस मुक्त करती है। हाइड्रोजन इन्फ्लेमेबल होती है, आग भी लग जाती है उसमें साधारण ताप पर ही। जबकि मैग्नीशियम धातु पर आता है क्वेश्चन कि गर्म जल से क्रिया करके। तो आप ध्यान रखना, फर्स्ट ग्रुप की क्षार धातु जैसे सोडियम है, लिथियम है, पोटेशियम है, ये साधारण ताप पर जल से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस मुक्त करती हैं। लेकिन सेकंड ग्रुप की क्षारीय मृदा धातु जैसे बेरियम है, स्ट्रोंशियम है, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, ये गर्म जल के साथ क्रिया करती हैं, तब हाइड्रोजन गैस मुक्त करती हैं। शेष अन्य धातुएँ सभी या तो लाल तप्त अवस्था में जल से क्रिया करके, या गर्म जल से क्रिया करके, या भाप से क्रिया करके, वो भी जल की ही है भाप, उनसे क्रिया करके हाइड्रोजन गैस मुक्त करती हैं। जैसे उदाहरण के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, ये है एन ए सोडियम धातु एच टू ओ से क्रिया करती है तो N A O H plus H two, hydrogen gas मुक्त हो रही है। रिएक्शन इस तरीके से बैलेंस कर लीजिए। सोडियम धातु जैसे मैग्नीशियम धातु है, एक दो पहले का और दे दें, जैसे पोटेशियम धातु है तो बिल्कुल इसी तरीके से two H two O is equal to two K O H plus H two. साधारण ताप पर, साधारण ताप पर, ये भी साधारण ताप पर, ये फर्स्ट ग्रुप की है। जैसे सेकंड ग्रुप की क्षारीय मृदा धातु जैसे मैग्नीशियम है plus H two O is equal to M G O H का whole twice plus H two, ये गर्म जल से, यहाँ लिखें या यहाँ लिख दें, गर्म जल से क्रिया करके। अब आपने देखा है अगर हम एल्यूमिनियम का तार लें या लोहे की कील लें, ये रहा यहाँ पर, और उसको जल में डुबाएँ तो क्या हाइड्रोजन गैस निकलती है? क्रिया होती है कोई? है? अरे नहीं होती ना, क्या देखते नहीं हो?
अगर गर्म होगी तो सर होगी क्रिया।
नहीं, गर्म पर भी नहीं होती
सर धुआँ सा तो निकलेगा धुआँ सा तो निकलेगा सर।
है, वो भाप होती है।
सर वो एच टू ही।
हाइड्रोजन जो होगी या तो रेड हॉट आयरन, आपने ये रिएक्शन सुनी है, F E plus four H two O is equal to, ये रिवर्सिबल रिएक्शन है, F E three O four plus H two.
चार दूनी आठ, ये इसको तीन से गुणा करिए। ये रेड हॉट आयरन पर, रेड हॉट मीन्स लाल तप्त आयरन पर जब स्टीम प्रभावित की जाती है, भाप प्रवाहित की जाती है, तब वो मैग्नेटिक ऑक्साइड, आपने देखा होगा लोहे पर एक पपड़ी सी जम जाती है और हाइड्रोजन गैस मुक्त होती है। अगर रेड हॉट नहीं है और उसको हम पानी में डुबाएँ तो भाप सी तो देता है वो, वो भाप बना देता है इसकी, लेकिन हाइड्रोजन नहीं होती वो। हाइड्रोजन कब मुक्त होती है? जब बिल्कुल रेड हॉट पर किसकी क्रिया करते हैं? भाप की, तब ये रिएक्शन होती है। समझ आ गया? इसी तरीके से आप एल्यूमिनियम के तार को ठंडे पानी में दें, कोई क्रिया नहीं होती। अगर इसको रेड हॉट करके और उस पर भाप की क्रिया कराते हैं तब एल्यूमिनियम का ऑक्साइड प्राप्त होता है। क्लियर हो गया पॉइंट? नोट करिए।